स्टूडेंट अगर इस टाइप के क्वेश्चंस का अगर आपको पार्शियल फ्रैक्शन करना है तो आप चुटकियों में कर सकते हैं। मैं आपको एक करके बताता हूं और इसकी ट्रिक बताऊंगा कि कैसे इसको मैं करता हूं। स्टूडेंट इसका जो पार्शियल फ्रैक्शन वैसे हम लिखते हैं तो यार ये आएगा x minus one plus b upon x minus one का होल स्क्वायर। जब यहाँ पे ए और बी की वैल्यू निकालना थोड़ा प्रॉब्लम होता है तो मैं आपको बताता हूँ इसकी ए की वैल्यू आएगी वन एंड बी की वैल्यू आएगी यहाँ पे टू। सो यार ये इसका आंसर आएगा। आप बोलोगे सर आप इतना फास्ट कैसे कर रहे हो, यार आप लोग भी कर सकते हो, इसकी ट्रिक बताऊंगा मैं आपको। सो देखिए इसकी ट्रिक क्या होती है। सो सुन देखिए ये वाला क्वेश्चन हम कैसे करेंगे। अगर आपको इस क्वेश्चन का पार्शियल फ्रैक्शन करना है तो इसको लिखेंगे हम a upon x minus one plus b upon x minus one का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे आपको ए और बी की वैल्यू निकालनी है। तो इसमें जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो जो होल स्क्वायर जिसके नीचे आ रहा है, मतलब जो ओरिजिनल चीज जिसके नीचे आ रही है उसके ऊपर की वैल्यू हम ट्रिक से निकाल सकते हैं। और वो ट्रिक क्या होती है, इसके डिनोमिनेटर को जीरो पुट कर दो। जीरो पुट करने पर आप देख रहे हो यार x माइनस वन का whole square is equal to zero, तो यार एक्स की वैल्यू वन आ रही है। तो मतलब आप बी की वैल्यू निकाल सकते हो। और कैसे निकाल सकते हैं, जो एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर है उसको छुपा दो, बाकी जो इस साइड में बचा हुआ उसकी जगह एक्स की जगह वन रख दो, राइट। तो जैसे एक्स की जगह वन रखेंगे तो यार वन रखने पर हमारे पास ये आएगा वन प्लस वन, तो यार या बी की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू आ जाएगी। अब बात करते हैं यार ए की वैल्यू। क्या सर हम ए की वैल्यू ऐसे निकाल सकते हैं? बिल्कुल आप ए की वैल्यू ऐसे नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि ओरिजिनल चीज तो ये ये नहीं है, राइट। तो अगर ए की वैल्यू निकालें तो क्या करेंगे, इसमें पूरी इक्वेशन में जहां पर भी एक्स वहां जीरो रख दो, राइट। तो क्या करेंगे यार, पुट एक्स इज इक्वल, हमें ए की वैल्यू निकालने के लिए करना पड़ेगा। तो यार एक्स की वैल्यू जीरो रखोगे तो यार ये हो जाएगा वन और नीचे हो जाएगा माइनस वन का स्क्वायर इज इक्वल टू इसमें आएगा a upon minus one and b की वैल्यू तो हमने निकाली दी टू आ रही है, और यहाँ पे भी एक्स की जगह जीरो रखोगे तो ये आएगा माइनस वन का होल स्क्वायर। सो सोल्व कर दो यार, तो ये आएगा वन और ये आएगा माइनस का ए और ये आएगा हमारे पास टू। इसमें ए इधर आया और उधर गया तो यार हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी वन। तो ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू टू, स्टूडेंट उठा के रखेंगे तो हमारे पास आएगा x plus one upon x minus one का whole square is equal to a की वैल्यू रख दो वन, तो यार आएगा one upon x minus one और बी की वैल्यू रख दो टू, तो ये आएगा two upon x minus one का होल स्क्वायर। तो इसमें ये इसका क्या होता है, पार्शियल फ्रैक्शन होता है। एक और क्वेश्चन समझाता हूं मैं आपको, तीन क्वेश्चन समझाऊंगा, तीनों क्वेश्चन में आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसमें, जैसे ये वाला क्वेश्चन दे रखा है, आपको इसका पार्शियल फ्रैक्शन करना तो बड़ा सिंपल है यार। क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे a upon x plus one, sorry x plus two and b upon x plus two का whole square and c upon x minus one. अब मैं आपको बताना चाह रहा हूं जो शॉर्ट ट्रिक है उससे हम b और c की वैल्यू निकाल सकते हैं, ए की नहीं निकाल सकते, क्योंकि जो ओरिजिनल चीज है वो यहां आ रही है और जो ओरिजिनल है वो यहां आ रहा है, राइट। ये x प्लस टू तो हमने पार्शियल फ्रैक्शन करने के लिए रखा है। तो इसमें जब भी हमारे पास ऐसा आता है तो हमें क्या करना है, यहाँ पे जो b और c की वैल्यू शॉर्ट में निकाल सकता है, b और c की वैल्यू शॉर्ट में निकालते कैसे हैं, इसमें यहाँ पे क्या करेंगे, जहां पर भी डिनोमिनेटर को जीरो पुट करते हैं, राइट। तो यार x प्लस टू को जीरो रखो तो यार x की वैल्यू क्या आ रही है हमारे पास माइनस टू, आप देख रहे हो, मतलब इसको जीरो पुट करेंगे तो माइनस टू आएगा। अब क्या करो, इसको छुपाओ और जहां पर भी x वहां पे माइनस टू रख दो, राइट। तो यार b की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, तो आप देखिए जहां पर भी x वहां माइनस टू रखेंगे तो माइनस टू प्लस सत्रह अपॉन ये आएगा माइनस टू माइनस वन, तो आप देख रहे हो यार पंद्रह अपॉन माइनस थ्री आ रहा, तो यार यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आएगी, माइनस का फाइव आएगी, राइट। अब बात करते हैं यार सी की वैल्यू कैसे आएगी, तो यार इसको जीरो रखो और इसको जीरो रखेंगे मतलब x माइनस वन को जीरो रखो तो भैया x की वैल्यू हमारे पास वन आ रही है, मतलब c की वैल्यू कैसे आएगी, इस x माइनस वन को छुपा दो और जहां पर भी x है वहां पे वन रख दो, तो वन रखेंगे तो वन प्लस सत्रह आ जाएगा यहाँ पे, अपॉन ये आएगा वन प्लस टू का होल स्क्वायर, राइट। तो आप देख रहे हो ऊपर हमारे पास 18 हो जाएगा और नीचे हमारे पास 9 हो जाएगा, है ना, तीन का स्क्वायर तो हम जानते हैं सी की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे टू आएगी, राइट। तो यार बी की वैल्यू फाइव माइनस फाइव आ गई, सी की वैल्यू टू आ गई। अब ए की वैल्यू कैसे निकालते हैं, इसकी मैंने ट्रिक पिछले क्वेश्चन बताई थी कि ये जो ए की वैल्यू उसको इस ट्रिक से नहीं निकाल सकते हैं, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पूरी इस इक्वेशन में एक्स की जगह जीरो रख दो, राइट। तो क्या करेंगे हम student, put x is equal to zero. जब आप x is equal to zero रखोगे तो ये आएगा हमारे पास सत्रह अपॉन टू का स्क्वायर, है ना, एंड माइनस वन, क्योंकि x को जीरो रख दिया। इधर भी x की जगह जीरो रखोगे तो ये आएगा हमारे पास a बाई टू। इधर भी x, अब b की वैल्यू तो हमारे पास माइनस का फाइव आ गई, राइट, तो ये माइनस का फाइव हो जाएगा और जहां पर x है वहां पर जीरो रखेंगे तो ये आएगा हमारे पास टू स्क्वायर एंड c की वैल्यू हमारे पास टू आ रही तो ये टू आएगा और जहां पर भी x है वहां पर जीरो रखेंगे तो माइनस वन आ जाएगा, राइट। आप देख रहे हो यार ये हमारे पास आएगा सत्रह अपॉन माइनस का चार, है ना, तो ये minus minus seventeen by four हो जाएगा, ये आएगा ए बाई टू, राइट, और ये आएगा हमारे पास माइनस का फाइव बाई फोर और ये आएगा हमारे पास माइनस का टू। इसमें हम क्या करेंगे, इस ए बाई टू को तो इधर ही रहने दो और बाकी टर्म को उधर ले आओ, तो यार आएगा हमारे पास two plus five by four minus का सेवनटीन बाई फोर हो जाएगा। इसमें क्या करो आप फोर का एलसीएम ले लो यहाँ पे, तो ये आएगा आठ प्लस पाँच माइनस का सत्रह आ रहा है, राइट, तो आठ और पाँच तेरह, तो और तेरह में से सत्रह गया तो हमारे पास ये आएगा माइनस का चार, राइट, तो माइनस का चार अपॉन चार आ रहा, तो आप देख रहे हो यार ये हमारे पास क्या आएगा माइनस का चार अपॉन चार, तो आप देख रहे हो ये आएगा हमारे पास माइनस वन। तो यार a by two is equal to minus one आ रहा, तो यार हमारे पास ए की वैल्यू क्या आएगी, ए की वैल्यू क्या आएगी माइनस टू आएगी। तो इसमें ए की वैल्यू माइनस टू, बी की वैल्यू माइनस का फाइव एंड सी की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या आ रही है टू आ रही है। इसमें ये सब वैल्यू उठा के आप यहाँ रखेंगे तो मैं फिर से बता थोड़ा कलर चेंज करता था कि आपको समझ में आए। तो यार इसका जो पार्शियल फ्रैक्शन आएगा वो आएगा एक्स प्लस सेवनटीन अपॉन ये आएगा एक्स प्लस टू का whole square into x minus one is equal to सुन ए की वैल्यू हमारे पास आ रही है माइनस का टू, तो यार ये आएगा minus two upon x plus two आ रहा है एंड बी की वैल्यू हमारे पास आ रही है माइनस का फाइव, तो ये आएगा माइनस का five upon x plus two का होल स्क्वायर आएगा एंड सी की वैल्यू हमारे पास आ रही है टू, तो ये आएगा हमारे पास two upon x minus one. इसमें ये इसका क्या होगा पार्शियल फ्रैक्शन होगा। तो यार इस तरह से बहुत इजीली आप पार्शियल फ्रैक्शन कर सकते हैं। सो स्टूडेंट मुझे लगता है कि आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा और मैं चाहता हूं कि इस क्वेश्चन का आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में दीजिए कि यहाँ पे ए और बी की वैल्यू क्या होगी और आपको इसको सॉल्व करने में कितने सेकंड्स लगे। प्लीज आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। एंड uh, मुझे लगता है कि जो मेरी शॉर्ट ट्रिक है वो कहीं ना कहीं आपको मदद कर रही होगी। इसमें इससे पहले मैंने काफ़ी शॉर्ट ट्रिक वीडियो अपलोड किए, तो आप यहाँ जाके मेरे शॉर्ट ट्रिक के वीडियोस देख सकते हैं। इसमें यहाँ जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching me, bye bye. और कमेंट करके मुझे जरूर बताना है कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा और कितने सेकंड्स लगे। धन्यवाद।